हेलो एवरीबॉडी, आज का हमारा टॉपिक है Archimedes Principle. तो इसे समझने से पहले आप ये देखिए कि आपने बहुत बार एक्सपीरियंस किया होगा कि अगर आप वाटर में जाते हैं, स्विमिंग पूल में जाते हैं, तो आपको अपना वेट कुछ कम महसूस होता है। या वैसे ही अगर आप पानी के अंदर एक बाल्टी के अंदर अपना हाथ डाल के देखते हैं तो आपके ऐसा लगता है कि आपके हैंड के ऊपर ऊपर की तरफ एक फोर्स लग रहा है, जिस फोर्स को हम जनरली बॉयंट फोर्स बोल देते हैं या थ्रस्ट बोल देते हैं। वाटर ने कितना थ्रस्ट ऊपर की तरफ लगाया, तो उसकी वजह से पानी में कोई भी चीज़ अगर डूबी हुई है, पार्टली डूबी हुई है या फुल्ली उसके अंदर डिप्ड है, इमर्स्ड है, तो उसके वेट में कुछ कमी महसूस होती है, यानी कि ऊपर की तरफ एक फोर्स महसूस होता है। दोनों तरीके से आप कह सकते हो, या तो आप कह लो कि ऊपर की तरफ एक अपवर्ड थ्रस्ट लग रहा है, या दूसरे तरीके से कह सकते हैं कि ऊपर की तरफ आ, मतलब उसके बॉडी के वेट में कमी महसूस हो रही है। तो दोनों ही लैंग्वेज प्रॉपर हैं। तो जो वेट में होने वाली जो कमी है वो उस बॉडी के द्वारा डिस्प्लेस किए गए वाटर के वेट के इक्वल होती है। यही आर्किमिडीज का प्रिंसिपल है कि whenever a body is immersed totally और पार्टली इन ए फ्लूइड, यहाँ पे फ्लूइड की बात हो रही है, फ्लूइड के अंदर दोनों चीज़ें आती हैं, लिक्विड एंड गैस, दोनों चीज़ें क्या होती हैं, फ्लूइड होती हैं। तो यहाँ पे हम कन्वीनियंस के लिए हम वाटर ले रहे हैं, वैसे ये गैस के लिए भी इक्वली एप्लीकेबल है Archimedes Principle. तो जब भी किसी बॉडी को हम चाहें टोटली डुबोएं किसी लिक्विड के अंदर या किसी गैस के अंदर, या पार्टली उसे हम डिप करें, it experiences an upward thrust and loses its weight equal to the weight of fluid displaced by its immersed part. Weight में जो कमी महसूस हो रही है, वो वेट में जो कमी है वो आ, जो फ्लूइड डिस्प्लेस हुआ है उस फ्लूइड डिस्प्लेस्ड फ्लूइड के वेट के इक्वल होती है। और यही क्या होता है आपका Archimedes Principle होता है। इसे समझने के लिए हम एक एक्सपेरिमेंट देखते हैं, सिंपल एक्सपेरिमेंट है। आपने एक ये बर्तन ले लिया, जार ले लिया, इसके अंदर जो है आपने वाटर फिल कर रखा है, बिल्कुल किनारे तक फिल कर रखा है कि अगर हम जरा सा भी इसके अंदर कोई चीज़ डिप करेंगे तो वो पानी निकल के दूसरे बर्तन में गिरने लगेगा। हमने क्या किया, एक स्प्रिंग बैलेंस लिया और उस स्प्रिंग बैलेंस के साथ में हमने एक वेट, एक आयरन का हमने एक ब्लॉक लिया, लोहे का ब्लॉक लिया, उसे हमने लटका दिया। उस वेट को हमने मेज़र किया स्प्रिंग बैलेंस से, ये मेज़र करते हैं। तो सपोज वो वेट एट किलोग्राम था। अब हमने धीरे धीरे ये वेट इसके अंदर डिप करना शुरू कर दिया। जैसे जैसे ये वेट इसके अंदर जाएगा तो वैसे वैसे इसमें से पानी निकल के बाहर गिरने लगेगा। यहाँ से पानी जो है वो इस वाले बर्तन में गिरने लगेगा। और जब ये पूरा डूब जाएगा तो यहाँ पे जितना भी पानी इसके अंदर आ जाएगा, उस पानी के वेट को भी हम मेजर करेंगे और अब डूबी हुई कंडीशन में स्प्रिंग बैलेंस से इस बॉडी के वेट को मेजर करेंगे। सपोज अब इसका वेट जो आ रहा है वो 5 किलोग्राम आ रहा है, यानी कि बाहर हवा में कितना वेट था, 8 किलोग्राम, जबकि हमने इसे पानी के अंदर, वाटर के अंदर इमर्स किया, टोटली इमर्स कर दिया, तो वेट कितना आ रहा है इसका, 5 किलोग्राम आ रहा है। यानी वेट में कमी कितनी महसूस हो रही है, 8 माइनस 5 दैट मीन्स 3 किलोग्राम। तो 8 kilogram minus 5 kilogram is equal to कितनी कमी महसूस हो रही है, 3 किलोग्राम। अगर हम इस लिक्विड का, इस वाटर का वेट अलग से इसी स्प्रिंग बैलेंस से मेजर करके देखें तो इस लिक्विड का वेट भी कितना आएगा, हम देखेंगे ये 3 किलोग्राम ही आएगा। यानी कि वेट में होने वाली कमी डिस्प्लेस किए गए वाटर के वेट के इक्वल है और यही Archimedes Principle है। यानी कि हम डिस्प्लेस किए गए लिक्विड का वेट हम मेजर कर लेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि बॉडी के ऊपर कितना बॉयंट फोर्स लगेगा, बॉयंट फोर्स कह लो या थ्रस्ट कितना लगेगा या उसके वेट में कितनी कमी आएगी, वो हमें पता चल जाएगी। 8 minus five is equal to 3 kilogram यहाँ पे आ गया। तो अगर कोई बॉडी इस तरीके की शेप से बनी हुई है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा लिक्विड को या ज़्यादा से ज़्यादा फ्लूइड को डिस्प्लेस करती है, उसे हटा देती है अपनी जगह से, तो हटा देती है तो उत, उतनी ही ज़्यादा उसके वेट में कमी महसूस होगी। और अगर वेट में होने वाली कमी, जैसे कि अगर हम यहाँ बात कर रहे हैं, इसने काफ़ी ज़्यादा फ्लूइड हटा दिया, अपने वेट से भी ज़्यादा हटा दिया, तो ये बॉडी ऊपर ही तैरती रहेगी। और अगर हटाने वाला वेट, जैसे ये 3 किलोग्राम डिस्प्लेस किया था वाटर को, खुद का वेट इसका 8 किलोग्राम था, यानी 8 माइनस 3 5 किलोग्राम हो गया, तो इसलिए ये डिप अंदर की तरफ डूब जाएगी, अंदर जो है टोटली अगर सिंक कर जाएगी, अगर हमने इसे छोड़ दिया तो ये सिंक कर जाएगी, यानी कि इसने कम वाटर डिस्प्लेस किया है जबकि खुद का वेट ज़्यादा है। और अगर उल्टा होता, खुद का वेट कम होता, वाटर का वेट ज़्यादा होता, तो ये बॉडी तैरती रहती। जैसे कि जो शिप होते हैं, पानी के जहाज होते हैं, वो आयरन के बने हुए होते हैं, लेकिन उसकी जो शेप होती है वो कुछ इस तरीके की होती है कि, या कोई नाव है तो उसकी शेप किस तरीके से होती है, इस तरीके की होती है कि वो अंदर पानी नहीं जाने देते, उसका अंदर इतना वॉल्यूम ये पूरा पूरा जो है कवर करता है और लिक्विड जो है वो यहाँ तक आ जाता है, तो लिक्विड काफ़ी ज़्यादा डिस्प्लेस हो जाता है उनके शेप की वजह से। लिक्विड तो काफ़ी ज़्यादा डिस्प्लेस हो गया जबकि खुद का उनका वेट काफ़ी कम है, तो इसी वजह से वो ऊपर की तरफ तैरते रहते हैं। तो उम्मीद है कि आपको ये समझ में आया होगा। और ये डेंसिटी के ऊपर डिपेंड करता है। कई बार अगर हम देखते हैं अगर बॉडी इस शेप की नहीं है, शिप के शेप की नहीं है, तो डेंसिटी, अगर इसकी डेंसिटी ज़्यादा है, वेट की डेंसिटी ज़्यादा है इस लिक्विड की डेंसिटी से, तो ये डूब जाएगा। दोनों की अगर डेंसिटी इक्वल है तो ये किसी भी गहराई में तैर सकता है, और अगर वेट की डेंसिटी कम है लिक्विड की डेंसिटी से तो ये ऊपर की तरफ तैरता रहेगा। तो उम्मीद है कि समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।